पूजनीय संत समाज, धर्म प्रेमी बंधुओं, श्रद्धा मूर्ति देवियों, आप सब बहुत अच्छे हैं। सत्संग में आकर के सुनने का भाव है, जिज्ञासा है, मुमुक्षा है, कल्याण की इच्छा है। सबसे बड़ी बात तो यही है ना। ऐसा दुर्लभ जीवन की घटना है। इसके लिए हमें ज्ञानी पुरुष कहते हैं, मानुष तन सदगुर मिलन मोक्षो इच्छा होए, दुर्लभ तीनों परम है पाए सुयोग न खोए। याद कर लेना चाहिए सबको, ये मंत्र है। तीन ये बड़ा दुर्लभ है, मनुष्य का तन मिलना। ये जो मनुष्य तन मिला है हमको, बड़ा सस्ता लगता है कि माता पिता ने जन्म दे दिया और उनके कुछ मेहनत का याद है लोगों के बताने से कि भाई इस तरह से पालन पोषण हुआ, बहुत मेहनत पड़ी, थोड़ा सा है याद लोगों के बताने से महसूस करते हैं। लेकिन इसके पीछे भी और बहुत पालनहार हैं, जन्म देने वाली कुछ और ही बात है। आपके पुण्य कर्म लगे हुए हैं, अच्छे कर्म शुभ कर्म लगे हुए हैं साथ में, वो ना होते तो फिर अच्छे माता पिता से जन्म भी ना होता। तब तो कुतिया भी एक माँ है ना, वहाँ से जन्म हो जाता। सर्पणी भी है कि अंडा दे के स्वयं अपने बच्चे को खा जाती है। और भी बहुत ऐसे हैं, वहाँ से जन्म हो जाता। माँ ही मनुष्य के ही गर्भ से क्यों पैदा होते? तो पुण्य की कमाई रही, इसलिए मनुष्य जीवन मिला। ये बहुत बड़ी दुर्लभ घटना है। फिर सदगुरु का मिलना, ये गंजेड़ी भंगेड़ी पखंडी पंडा पुजारी नंगा लुच्चा मिल जाते, इनकी संगत मिल जाती, और जो संगत में हैं उनकी कितनी बड़ी दुर्गति हो रही है। क्या वे इंसान कहने लायक हैं? क्या उनके चरण स्पर्श करने लायक हैं? वे हाथ जोड़ने लायक हैं? नमन करने लायक हैं? नहीं। मनुष्य जीवन पाए हैं, लेकिन आप भी शर्माते हैं उनको नमन करते हुए। किसी स्वार्थ में पड़ करके एक मानवता के नाते हाथ जोड़ लिया जाता है, नमस्कार कह लिया जाता है, नहीं तो भीतर से घृणा होती है कि ये कोई इंसान है, ये कोई आदमी है, इनके सामने तो खड़े होना शर्म और लज्जा लगती है। तो सदगुरु का मिलना भी एक बहुत बड़ी दुर्लभ घटना है। फिर सदगुरु मिल गए अब मोक्ष की इच्छा होना उनके सामने, सदगुरु के सामने, गुरुजनों के सामने जब पहुँचते हैं, साधु महात्माओं के सामने, बहुत ऐसे लोग हैं कि संतों से वे यही मांगते हैं, महाराज कृपा करिए, हमारा लड़का बीमार है, ठीक हो जाए। बाहर की बीमारी दिखती है लड़का के लिए, अपने लिए नहीं। कोई कहता है बहू को पुत्र नहीं है, महाराज पंद्रह साल हो गए मनौती करते करते, कोई उपाय काम नहीं कर रहा, कोई कृपा कीजिए। अब महात्मा जी के पास ये भी मांग कर रहे हैं। इसी तरह की कुछ ऊपरी जो निरर्थक बातें हैं, अज्ञानपूर्ण बातें हैं, भूल भुलैया है, जिसमें ठग जाने की संभावना है, इन्हीं बातों को, इन्हीं कमजोरियों को सुन करके ठग लोग पकड़ लेते हैं। ऐसा दबोचते हैं कि फिर आदमी निकल नहीं पाता है। इन्हीं सब कमजोरियों को पकड़ लेते हैं। जैसे एक कमजोरी बता दूं, पंडित जी जा रहे थे, एक भावुक भगत आदमी पंडित जी को देख करके पुरोहिताई करते थे, ऐसे पंडित थे। तो पंडित जी अपना टीका चंदन लगाए, बगल में झोली टांगे, पत्रा वत्रा लिए चले जा रहे थे। थोड़ा देखे कि दरवाजे के सामने एक बहुत मस्त भैंस बंधी थी, जो कि इस समय पंचानवे हजार की थी। तो ऐसी भैंस को देख करके पंडित जी के हृदय में कंपन होने लगा कि देखो तो हम ऊंची जात के पंडित आदमी पुरोहिताई करते हैं और हमारे पास भैंस नहीं है, हम सूखा खाते हैं और ये आदमी हमारा जजमान है और इतनी कीमती भैंस है, ये दूध घी से खाए हमारे सामने, तो कोई उपाय तो लगाना चाहिए। उसके मन में यही दिमाग चलने लगा। इतने में सज्जन निकले, वो भावुक भगत भीतर से निकले और पंडित जी को देखे तो पाए लगी पंडित जी। पंडित जी तो फट से पकड़े कि ये तो निकल आया और झट से कहें पंडित जी क्या बात है? कहें अरे बढ़िया है, आपके यहाँ थोड़ा देख करके अच्छा लगा कि कहाँ है। इतने में छोटा बच्चा निकला, बहुत दिनों में पैदा हुआ था उनका बेटा, अभी पाँच साल का हुआ था। तो कहें पंडित जी अच्छा आप किए हैं, आप आ गए हैं हमारे घर पर, जरा देखें हमारे बेटे को भाग्य कैसा है, कोई ग्रह नक्षत्र खराब तो नहीं है। बस पंडित जी के और पक्का कर लिए कि अब तो पकड़ में आ ही जाएंगे।
तुरंत बुलाया बच्चे को, प्यार स्नेह देने लगा और हाथ पकड़ के कहा, और गंभीर हो गए। फिर गंभीर मुद्रा को देख करके वो सज्जन वो भी कांप गए कि हो ना हो कोई बात है। उन्होंने कहा, पंडित जी कैसे बताइए ना, क्या बात है? कहीं अरे रहने दीजिए, ठीक है, सब बढ़िया है। कहें नहीं नहीं बताइए। और गंभीर हो गए। कहें पंडित जी क्या बात है? कहें और सब ठीक है, जितनी रेखाएं हैं सब में अच्छे फल की प्राप्ति है, सब फलीभूत होंगे, सुखी रहेंगे, एक ठो बहुत खतरनाक है, तो उसी में खतरा है, अगर वो कट जाए और ठीक हो जाए तो फिर और तो सब ठीक है रेखा। सज्जन सोचे कि इतनी मेहनत से, बहुत पूजा पाठ, भाग्य से बेटा आया है कुलदीपक, और ये भी चला जाए एक खतरे के कारण तो हमारा जीवन बेकार है, बुढ़ापा बेकार है। पंडित जी बताइए क्या बात है, कोई उपाय उपाय तो होगा ना? कहें हाँ, दुनिया में किसका उपाय नहीं है। अगर सौ दरवाजे बंद हैं तो एक सौ एकवां दरवाज़ा खुला रहता है। तो कहें फिर बताइए। कहें इसमें बहुत बड़ी बात नहीं है, कुछ काला दान अगर हो जाए तो ये कट सकती है बाधा। कहें काला दान? कहें हाँ। कहें इसके लिए मुहूर्त होगा कल सुबह, आप आइए, आओ हम विचार के बताएंगे। अब नींद नहीं पड़ी उस किसान भाई को, सज्जन को, कि पंडित जी के मुख से, वो देव हैं और जगत गुरु हैं, वो उनके मुख से निकला है, अब कैसे झूठी हो सकती है बातें। इसके लिए हमारे कुछ भी हो जाए हम खर्च करेंगे, नुकसान भोगेंगे। दूसरे दिन तक में शाम को चैन न पड़ी, अपनी चिंता मिटाने के लिए उनके एक मित्र थे, मित्र पारखी भक्त थे, संतों के सत्संग में आया जाया करते थे। वहाँ पहुँचे मित्र जी, राम जोहारी बंदगी दंडवत किए, बोले क्या बात है, उदास उदास लग रहे हो? कहीं उदासी की बात है कुछ, कहीं ना ऐसा ऐसा हुआ कल घटना। भगत जी पूरा बताते ही एक बार में सब समझ गए, इतना माइंडेड थे वे, पारखी भक्त थे, परख लिए। लेकिन अब बुद्धुओं को कैसे समझाया जाए, तो उन्होंने केवल युक्ति बताया, कहीं ना ऐसा है, घबराने की जरूरत नहीं है, काला कपड़ा ले लो, थोड़ा सा एक मीटर काला कपड़ा खरीद लो, चालीस पचास रुपए का मिलेगा, और ले जाओ दान कर लो।
तब प्रसन्न हो गए, ये तो थोड़े में हो गया, ये तो बहुत अच्छी बात है, काले दान तो करना है, पंडित जी तो यही कहे थे, कोई नाम तो लिए नहीं। फट से एक मीटर कपड़ा दुकान पर खरीदे काला और सुबह छः बजे ही चल पड़े। पंडित जी नहा वहा करके अपना कुछ कर रहे थे, टंट घंट पहुँचे और देख करके पंडित जी खुश हो गए। तो आ गए, लेकिन यहाँ पर भैंस तो नहीं दिखती है, लेकिन कोई बात नहीं, देखते हैं क्या लाया है, कुछ तो लाया होगा। बैठे, कहें पंडित जी ये है। देख करके भीतर भीतर तो सोचे क्या मूर्ख लाया है, चालीस पचास रुपए की चीज़, काला कपड़ा क्या करेंगे हम। तो कहाँ पन्ना पलटा पत्रा का, कहीं देखो मुहूर्त निकल गया है, आप खास मौके पर आइए, तो आज ये शुभ नहीं है, कल आइए। कुछ काला दान के साथ साथ जान वाला भी होना चाहिए। का, हो, काला दान हो लेकिन जान वाला भी हो। तो जाइए कल आइए। तो कल के पहले भगत जी से फिर मिल लिए। भगत जी कहें कोई बात नहीं, हमारे यहाँ मदारी आया है, तो वो सर्प पाले हुए है, काला काला, और कुम्हार के यहाँ से काली हंडी ले लीजिए और उसी सर्प को मदारी से मिल जाएगा, वो दस पाँच रुपये दे देंगे, वो दे देगा सांप, नहीं फिर ये दे देगा। तो उसमें रख करके ऊपर से काला कपड़ा बांध लीजिए और फिर ले जाइए, घी अचार जैसे दे दीजिए। तो ऐसे बांध करके भगत जी फिर खुश हो गए कि है तो बात बढ़िया, इसमें भी ज़्यादा खर्चा की बात नहीं है। मदारी से मिल गया सर्प काला नाग, वो भूखा प्यासा सर्प, और छेड़ा गया था, खिसियान रहा तो नाराज, और उसमें बंद हो गया। फिर गर्मी में बेचारा कुपित था सर्प, तो ले गया पंडित जी। तो सोचे कि आज तो फिर नहीं आई भैंस, वहाँ वही नज़र थी उसकी भैंस पर। तो लेकिन किसान तो भाई ठहरा पारखी मित्र का साथी, तो देखा कि देखते हैं इसमें शायद क्या लाया है, कोई कीमती चीज़ हो। कहें ठीक है तो लाओ दिखाओ। खोले उले तो खिसियान नाराज सर्प झट से खड़ा हुआ और पंडित जी तो उतान गिरे चट से और बहुत भयभीत हो गए, कांपने लगे, थरथराए। तो दूर हट करके बोले, अरे भगत जी क्या ये तुम तमाशा किए हो? कहन महाराज आप जैसा कहे हैं, काल का, दान काला है, जान वाला है। कहें फिर से देखे पत्र वत्र, कहें वो इसमें एक गड़बड़ी हो गई है, दान काला है ठीक है, जान वाला ठीक है, लेकिन चार पैर वाला भी होना चाहिए।
तो जाइए फिर कल आइए। पंडित जी वो किसान भाई फिर घर में आए, वही फेंक फाँक करके हंडी वंडी सर्प को, और फिर भगत जी के पास गए शाम को। भगत जी कहें ठीक है कोई बात नहीं है, हमारे घर में काली बिल्ली है, वो पाली हुई है, वो कहीं भागती नहीं, उसको आराम से पकड़ सकते हो। कल है बियाई भी है और उसके बच्चे हैं दो ठो, ज़रूरत पड़े तो बच्चों को भी ले जाना, दान कर देना। कहें ठीक है। तो वो चार पैर वाली भी है, जान वाली भी है और काली भी है। तो दूसरे दिन सब इंतजाम करके भगत जी उनको भेजवाए, गए ले देख करके। फिर कहें देखते हैं पत्रा। अब सीधा कहना तो बुरी बात है ना, पंडित जी बड़ी युक्ति से कि भाई ये बचने ना पावे, मुझे वहाँ तक पहुँचना है। तो कहीं देखते हैं जो लाए हो तो ठीक है। कहीं देखो भाई आज का मुहूर्त ये कहता है कि साथ साथ इन सारे आइटमों के साथ साथ जान और काला और पैर चार पैर वाला के साथ साथ दूध वाला भी हो। तो कहें ठीक है। तो फिर गए घर, उसको छोड़ छाड़ करके बिल्ली को शाम को गए भगत जी के पास। भगत जी फिर बता दिए, कहें ठीक है, काली कुतिया भी है, अब ब्याई है चार पाँच दिन पहले, और दूध भी देती है और बच्चे भी हैं, पिल्ले भी हैं, उसको ले जाओ। तो फिर किसान भाई सुबह ले गए। तब अब की बार ये सब करते करते पन्ना उन्ना उलटते वो थक गए थे। कहें अच्छा ये बताओ तुम, तुम दिखाते तो हो भोले भाले मूर्ख टाइप के, लेकिन ये तुम्हारी बुद्धि कहाँ से आ जाती है? तो साफ साफ किसान तो भोले थे। कहें देखो पंडित जी, मेरे पास एक मित्र हैं और वो सब मुझे बताते हैं। कहीं पागल कहीं का, अरे भैंस को लाना चाहिए, ये सब ला के रख दिया और तो भगत जी के पास चला जाता है पूछने, काली भैंस भी तो उसको क्यों नहीं लाता है? तब किसान कहते हैं ओ ये बात अब समझ में आया, तू हमारी भैंस के लिए परेशान है, ग्रह नक्षत्र नहीं लगा तुम्हारे लगा है। तो पंडित जी को खुद ग्रह लग गया था भैंस को देख करके, बच्चे की रेखा सब ठीक थी, उसको कुछ ग्रहण नहीं लगा था। एक ज्योतिषी ने आया, ज्योतिषी आया और एक सज्जन के पास खड़ा हुआ, कहीं दिखाएं अपना हाथ, तो देखा कहीं ये हाथ की रेखा तुम्हारी बड़ी खतरनाक है। वो आदमी समझदार था और पाठ भी पढ़ाता था, सबक भी दूसरों को पढ़ा देता था। उसने चाकू उठाया, उस रे, उस रेखा को ही फाड़ दिया। कहीं अब बताओ ये रेखा क्या कह रही है?
कहीं ये रेखा ही ठीक हो गई है, अब तुम्हारे कुछ नहीं लगा है, कोई ग्रह नहीं है। एक राजा के पास एक ज्योतिषी गया। मंत्री ने कहा, हुजूर ये बहुत बड़े ज्योतिषी है, विचरवा लीजिए अपना भाग्य भविष्य। कहीं कुछ नहीं, ये सब पागल लोग होते हैं, ये सब मूर्ख होते हैं, अपना भविष्य तो जानता नहीं। कहीं नहीं नहीं, ये अलग विलक्षण ज्योतिषी है, कहीं बुला लाओ। फिर आ गया, हाँ हुजूर कहिए क्या बताऊं मैं। कहें ठीक है आइए, स्वागत पहले तुम्हारा होना चाहिए, जलपान कुछ। कहें हाँ ठीक है, बैठ गया, बेंच में बैठ गया। दो सिपाही बुलाए राजा, कहें ऐसा करो जूता उठाओ। जूता उठा कर कहें बीस बीस जूते लगाओ इसके पीठ पर दोनों जन। तो तड़ातड़ जूते पड़ने लगे उसके पूरी पीठ में। आ उल्टा गिर गया, धड़ाधड़ जूते पड़े, चाम निकल गए। तो कहें हुजूर मुझे तो आप मार डाले हैं, अभी बिचरवाना हो तो बिचरवा लेने में जाऊं। तब राजा ने कहा मूर्ख कहीं का, तू अपना भविष्य नहीं जानता है कि यहाँ जाऊंगा तो मुझे जूते पड़ेंगे, जान निकल जाएगी, तो आया हमारा भविष्य विचारने, भाग यहाँ से। राजा डांट करके भगा दिए। उसको खुद पता नहीं था कि मेरा भविष्य क्या है अभी दस मिनट में। तो इसीलिए कभी भी संकल्प ले लो, अगर सत्संग में यहाँ आते हो तो ये पारख विचार सदगुरु कबीर की विचारधारा के ये धारा है और ये भक्त सज्जन स्थान है। यहाँ से जब घर जाओ तो कोई ठग ना पावे तुम्हें, तो यहाँ आने की सफलता है। कहीं लोभ लालच में ना पड़ो, कोई झाड़ फूंक टोना टोटका ज्योतिषी पंडा नाउत आके कहता है कि तुम्हारा ये ठीक कर देंगे वो ठीक कर देंगे, ये दी दीजिए हमको, एक सौ एक रुपये लगेगा, एक किलो अनाज लगेगा, सवाव धरा लगेगा, सवाव मन चढ़ा दीजिए, लड्डू तो ठीक कर देंगे। ये सब बकवास में ना पड़िए। अगर आपके हो सके दान धर्म ही करना है तो आप लोग मंगल की दृष्टि से अपने खुशी के लिए, अपने आनंद प्रसन्नता के लिए धन का सदुपयोग करिए। गरीबों में कर दीजिए, दीन दुखियों में कर दीजिए, संतों के यहाँ श्रद्धा से दे दीजिए। संत कोई भिखारी नहीं होते हैं। संतों के यहाँ श्रद्धा से दीजिए कि यहाँ से संतों की भक्तों की सेवा होती है तो हम यहाँ अपना तन मन धन देते हैं। देखो, धन से तो आदमी सेवा करता ही है, तन से भी सेवा करना चाहिए। तन से और बड़ी सेवा होती है। हम गुजरात जाते हैं, पंजाब जाते हैं, वहाँ देखते हैं कि धन से संपन्न महल वाले लोग, लोगों के घर की सुंदर बहुएं, बेटियां और बूढ़ी माताएं पैंसठ सत्तर साल की बैठ नहीं पाती हैं, शरीर से वजन है, फिर भी संतों के आश्रम में मचिया लेकर के, पीढ़ा लेकर के बैठ जाती हैं और तमाम सैकड़ों बर्तन को मल मल करके साफ करके रख देती हैं। बड़े प्रेम से कहती, साहब हमें दीजिए, हम करते हैं, आप छोड़ दीजिए, आप ऐसा ना करिए, हमारे पास बर्तन दीजिए जूठा जितना हो। अपने घर में चार नौकर लगाए हैं, लेकिन संतों के यहाँ आकर बड़े प्रेम से सेवा करती हैं, झाड़ू लगाती हैं, उनके पति लोग आकर के दौड़ दौड़ करके सेवा करते हैं। तो ये बहुत बड़ी सेवा देखने को मिलती है। गुरुद्वारों में पंजाबियों के, सिखों के यहाँ गुरुद्वारे होते हैं, उनके गुरुद्वारों में जाइए, उनकी स्त्रियाँ भोजन परसने में, झाड़ू लगाने में, पत्तल उठाने में, थाली धोने में इतना माहिर हैं, इतना प्रेम है, क्या कहना है। अगर कोई धोखा से आदमी स्वावलंबी बन करके वो पत्तल थाली उठा लिया कि नहीं नहीं हम दूसरे को नहीं देंगे, तो रो पड़ती हैं कि ऐसा ना करिए, हमारा पुण्य न छीनिए। जूता चप्पल अपने तौलिया रुमाल से, अपने आंचल से वे साफ करती हैं, उसमें वो सभी भक्तों संतों के चरण धूल चढ़ाती हैं, सिर चढ़ाती हैं। तो बहुत बढ़िया सेवा। तो सेवा भावना से क्या होता है, मन प्रसन्न हो जाता है, दिल में जगह होती है, हृदय गदगद होता है, हृदय हरा भरा होता है। जिसका हृदय हरा भरा है उसका जीवन हरा भरा हो जाता है। तो इसलिए हमें विनम्र होना चाहिए और इन ठगहारों से बचने का ज्ञान तो होना ही चाहिए। तो भूत प्रेत देवी देवता जंतर मंतर जो भी ये भ्रमित भ्रम की बातें हैं, इनसे ऊपर उठो तो आपका बहुत कल्याण हो जाएगा। फिर आप तमाम जो पूजा पाठ की बातें हैं, भक्ति धर्म परमार्थ में आप पूजा भी करती हैं, संत गुरुजन माता पिता और बड़े बुजुर्गों का प्राणियों की सेवा करते हुए पवित्र मन से जब आप करते हैं तो वो स्वयं पूजा बन जाया करती है। देखो, जब आप अधिकार समझ करके कुछ करते हैं तो अधिकार में क्या होता है, प्रेम तो होता नहीं अधिकार में, जबरदस्ती और उसमें पीड़ा होती है, जोर जुलुम होता है और जबरदस्ती होती है। अधिकार में कोई पुण्य और सेवा की भावना नहीं होती है। जैसे कोई बेटा अपने बाप पर अधिकार मान ले कि मेरा तो अधिकार है, तू नहीं देगा तो मैं कोर्ट कचहरी पुलिस बुला करके दांत तोड़ के ले लूँगा, खेत बाड़ी सब अपना हिस्सा, जाएगा कहाँ, मेरा अधिकार है। भाई से कहता है मेरा हक है, मेरा अधिकार है। तो अधिकार में कोई प्रेम नहीं होता है।
कोई कर्तव्य भी नहीं होता है। क्या होता है? वहाँ लड़ाई, झगड़ा, स्वार्थ, पीड़ा होती है, झंझट होती है, दुख होता है, टीस होती है, दुश्मनगी होती है। तो ये ठीक नहीं है, अधिकार नहीं मानना चाहिए। जैसे कोई साधु गुरु अधिकार मान करके और अपने भक्तों पर सिखाना चाहे, भगत सीखना ना चाहे, जबरदस्ती कोई सीख सकता है क्या? अधिकार मान करके, हाँ, प्रेम जुड़ा हो, संत गुरु भी स्नेह प्रेम के साथ अधिकार मानते हैं। कहते नहीं नहीं हमारा भक्त है ना, और फिर पूछेंगे उनके ज्ञान विचार के लिए और रीत रिवाज के लिए आप कैसे रहते हैं। ऐसा अधिकार, कैसा अधिकार है ये? प्रेम के सहित अधिकार है। दूसरा होता है कर्तव्य। कर्तव्य में रस्म जुड़ा होता है, पहचान होती है। आप कर्तव्य समझ करके कोई काम करेंगे तो आपका व्यवहार परिचय बढ़ेगा और क्या होगा उसमें आपको थोड़ा सा पहचान और यश कीर्ति बढ़ जाएगी, लेकिन उसमें आनंद नहीं रहेगा, प्रसन्नता नहीं रहेगी। तो कर्तव्य समझ करके भी करना चाहिए कार्य को। मेरा कर्तव्य बनता है माता पिता की सेवा करना। अच्छा, कर्तव्य समझ करके जब शर्म के मारे करेंगे, लोक लज्जा के मारे करेंगे काम कि भाई अब मैं ही हूँ और कौन करेंगे, अब किसी तरह इनको इधर उधर करके नहा धोआ करके बैठाना पड़ेगा, नहीं लोग क्या कहेंगे, मेरा कर्तव्य बनता है। तो आपको आनंद नहीं आ सकता उस कार्य में। कोई भी काम कर्तव्य समझ करके करेंगे तो उतना लाभ नहीं मिलेगा। हाँ, अधिकार से ज़्यादा कर्तव्य में लाभ है, कर्तव्य से भी करना चाहिए। इससे भी बढ़ करके प्रेम होता है। तो आप अधिकार से चल करके कर्तव्य तक पहुंचिए जरूर। हमारा कर्तव्य, कर्तव्य ही धर्म कहलाता है। एक विद्यार्थी का कर्तव्य है मास्टर अध्यापक का नमस्कार करे, अदब लिहाजा समझे और मेहनत की पढ़ाई पढ़े। अध्यापक जो कहे, होमवर्क दे, नियम कानून फार्मूला बताए, उसके अनुसार सम्मान से विद्यार्थी पढ़े, ये विद्यार्थी का कर्तव्य है। माता पिता की आज्ञा में चलना, उचित रीत रिवाज बताते हैं बड़े बुजुर्ग, तो बच्चों का कर्तव्य बनता है।
तो और माता पिता का भी कर्तव्य है कि वो माता पिता हैं, बच्चे को जन्म दिए हैं तो अपने बच्चे को लायकदार बनावें, सत्संगी बनावें, धर्मात्मा बनावें, नैतिक जीवन जीने की जिम्मेदारी समझें। ये माता पिता का कर्तव्य है। तो कर्तव्य पर आ जाएं, अधिकार न माने, क्योंकि अधिकार मानने वाला एक घटना, एक बच्चा अपने माँ के पास गया, कहीं माँ भूखा हूँ, मुझे भोजन दीजिए ना। अभी पंद्रह साल का लड़का था, बारह पंद्रह चौदह साल का। तो माँ बैठी थी घर में, माँ ने अधिकार समझा, कहें देखो ये मेरा बेटा है, आर्डर दे रहा है मुझे, मेरी बात नहीं मानता है। कुछ नहीं कहा, ऐसा कर, जा रसोई में रखा भोजन है, टाइम से आया नहीं, जा परस के खा ले, मैं क्यों दूं। बेटा भी अड़ गया, सोचा कि मेरा अधिकार है माँ से मांगना, मुझे जन्म दिया है, माँ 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 का लाडला हूँ और मेरी माँ है, माँ से नहीं मांगूंगा तो किससे मांगूंगा, मेरा अधिकार है, मैं बेटा हूँ उसका। उसने कहा नहीं माँ, तू ही परस के दे तब मैं खाऊंगा। बात चलती रही, तो गर्मी गुरमा हो गया, नाराजगी हो गई। उसने कहा नालायक कहीं का, बात नहीं मानता है, तो मैं जैसा कहती हूँ वैसा कर। इसी तरह की तमाम बातें बढ़ गई। अंततः वो बच्चा गया, क्रोध को संभाल नहीं पाया, फांसी लगा लिया, मर गया। अब माँ पछताने लगी कि हाय, जिस बच्चे के लिए मैं इतना कुर्बान हो गई, जन्म दिया, कष्ट सहा, लालसा लगाए रही, सपना देखती रही, थोड़ी सी बात मैं अड़ गई, किसी बात में हट कर ली। अरे बच्चा को बुढ़ापे तक सेवा की जाती है, एक माँ का धर्म बनता है हर तरह से, दुख सुख में सब में, और मैंने माँ का फर्ज नहीं निभाया, माँ का दिल नहीं मैं निभा पाया। माँ का दिल तो बहुत ऊंचा होता है, लेकिन मैं क्या कर डाला, बच्चे को समझ नहीं पाई, अधिकार को लिए बैठी रही, और बच्चा तो बच्चा है, वो भी नहीं समझ पाया। तो देखो ये घटना घट गई अधिकार के बदौलत। अगर कर्तव्य समझा जाता कि एक माँ समझती कि नहीं मेरा बेटा है और मैं रसोई की मलकिन हूँ, बनाई हूँ भोजन, तो भोजन तो दे ही दूँ, बच्चा है खा ले और फिर समझा दूँगी, तो बेटा भी नहीं समझ पाया। लेकिन माँ क्षम्य नहीं है, क्योंकि वो बड़ी होकर के, समझदार होकर के बेटे के साथ अधिकार पूर्वक बात कर रही थी, कर्तव्य जिम्मेदारी नहीं समझी। तो देखो ये घटना घट गई। इसीलिए इससे अच्छा कर्तव्य है, अधिकार से अच्छा कर्तव्य है। कर्तव्य हमें कुछ देता है, परिचय कराता है और हमें कुछ सहारा देता है आगे बढ़ने के लिए, उन्नति देता है। उससे भी बड़ा काम है प्रेम, उसमें जोड़ दें।
कर्तव्य में अगर प्रेम जुड़ जाए तो क्या कहना, फिर आनंद प्रसन्नता की लहर उठ पड़ती है, हिलोरे मारने लगते हैं, निश्चिंतता आ जाती है। निश्चिंत जीवन में ही हंसी की घटना घटती है, हंसी का जन्म होता है। क्या आप अहंकारी आदमी, चिंताग्रस्त आदमी के चेहरे में मुस्कुराहट देख सकते हैं? अहंकारी और स्वार्थी और कपटी कभी हंसता है तो उसके हंसी में बू आया करती है, घमंड की, अहंकार की बू निकलती है उसकी हंसी में। आप जान जाया करते हैं कि ओ, ये हंसी कोई वैसी नहीं है, ये कोई अंदर की हंसी नहीं है। जैसे कोई आदमी दुखी है और भारी नुकसान झेल रहा है और एक आदमी आके मुस्कुरा दिया, एक ईर्षालु चरित्रहीन आदमी, छली आदमी मुस्कुरा करके बातें करता, अरे भाई आपको बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। झट वो समझ लेता है कि देखो ये छल भरा, मुख में राम बगल में छुरी, तो इसके भीतर तो मुख में तो राम है लेकिन भीतर कपट भरा हुआ है, ये टसरा ले रहा है, ये जानना चाहता है मेरे दुख और समस्या को, ये हंस नहीं रहा है। तो हंसी जब आती है, निश्चिंत पवित्र मन में हंसी आती है। जब प्रेम उदय होता है तब हंसी आती है और वो हंसी फिर सुख और आनंद प्रसन्नता देती है। हाँ, जब उसी प्रेम और कर्तव्य मिश्रित जीवन में, कर्तव्य में जब आप काम करते हैं तो वही पूजा बन जाता है। सदगुरु उसके लिए कहते हैं कि जो कुछ करूं सो पूजा, जब सोऊं तो करूं दंडवत भाव मिटाऊं दूजा, आंख न मूंदूं कान न रूंधूं काया कष्ट न धारूं, खुले नयन हंसी हंस पहचानो सुंदर रूप निहारूं। तो आप अपने काम को, कार्यशैली को, कोई भी क्रियाकलाप को पूजा बनाना चाहते हैं ना, आप थोड़ा जाकर पाँच मिनट की पूजा करते हैं, अगर उसमें आपको अच्छा महसूस होता है तो मैं कहता हूं आप दिन भर पूजा करें तो क्या हर्जा हो जाएगा। आप पत्थर में भगवान प्रकट हुआ और महसूस करते हैं देवी देवता, तो हम कहते हैं आप इन चलते फिरते प्राणियों में देवी देवता भगवान देख लें, देखने की आदत डालें तो क्या हर्जा हो जाएगा। आप इतना बुद्धिमान हैं कि मिट्टी पत्थर कागज के फोटो में आप हाथ जोड़ लेते हैं, लड्डू चढ़ाते हैं, होम अगियार करते हैं, इतने अच्छे हैं, कितने अच्छे हैं आप, तो थोड़ा और बढ़िए ना। इन चलते फिरते बोलते चालते हंसते मुस्कुराते दया धर्म करने वाले मनुष्यों में, बहनों में, भाइयों में, पिता पितामहों में और इन चलते फिरते गाय बैल जीवों जंतुओं में आप देखिए कि इनमें परमात्मा का वास है। प्राणियों में आप दया करिए, न मारिए कि इनमें भी परमात्मा का दर्शन हो रहा है। और इन माता बहनों भाइयों में, बाप दादाओं में देखिए कि इन्हीं की कृपा से तो हमारा जीवन चल रहा है और आगे हम बढ़ रहे हैं, हमारा जीवन परिष्कृत हो रहा है, इन्हीं के बदौलत हम धार्मिक हो गए हैं। नहीं तो जानवर की तरह रह जाते, पशु पक्षी की तरह रेंगते रह जाते। तो जो कुछ हमारे जीवन में उन्नति हुई है, इस मानव समाज में रह करके, सत्संग में रह करके, सज्जनों के बीच में रह करके, माता पिता गुरुजनों के बीच में रह करके, उन्हीं का पद चिन्ह पर चल करके हमें लाभ मिला है, जिससे हमारी बड़ाई हो रही है, अच्छाई हो रही है, आनंद प्रसन्नता है। वो हमारे जीवन में कुछ भी अच्छाई है तो इन्हीं सबके बदौलत है। तो इनमें अगर हम सेवा करें, इनको देखकर मुस्कुराएं, तो और आपकी कीमत बढ़ जाएगी, आप स्वयं देवी देवता हो जाएंगे। गुरु प्रताप भयो जा दिन से सुरत न अंत चली। गुरुदेव कहते हैं कि गुरु का ज्ञान जब से मिला, गुरु की कृपा हुई, गुरु की छत्र छाया में हम आए, बात समझ में आई, आत्मज्ञान जब से हुआ तो सूरत न अंत चली। सूरत कहते हैं मन की तरंगों को, मन की यादगिरियों को, मन के स्मरणों को। कहती हैं कि भाई मेरा मन वहाँ लगा है, मेरा ख्याल वहाँ लगा है, मेरी सोच वहाँ पर लगी हुई है। तो इस सूरत जो लहर तरंगे हैं, जैसे आप नदियों में देखते हैं, समुद्र में देखे होंगे, बड़े बड़े जहाँ बाढ़ आया करती वहाँ बड़ी बड़ी लहरें उठती हैं। तो लहरें और छोटी छोटी तरंगें भी होती हैं, बड़ी लहरें होती ज्वार भाटा, लेकिन छोटी छोटी तरंगें दिन भर चलती रहती हैं। तो ऐसे ही मन में हर समय लहरें तरंगें चलती रहती हैं। तो क्योंकि मन बड़ा चंचल होता है, इन्हीं तरंगों को मारना भजन है, समझना समझ करके तरंगों को शांत करना भजन है। जब ये तरंग शांत हो जाएंगी, मन स्थिर हो जाएगा, शांत हो जाएगा, तब क्या कहना, जो कुछ हम काम करेंगे सब पूजा बन जाएगा। तो केवल पूजा करना ही पूजा नहीं होता। झाड़ू लगाते हैं तो पूजा हो जाएगा, भोजन बनाते हैं तो पूजा हो जाएगा, खेती करते हैं तो पूजा हो जाए, क्योंकि आप बड़ी ईमानदारी से कर रहे हैं, प्रेम के साथ कर्तव्य कर रहे हैं, माता पिता को मालिश कर रहे हैं, तेल लगा रहे हैं, नहला रहे हैं, कपड़े धुल रहे हैं, गाय भैंस नहला रहे हैं, गोबर पानी कर रहे हैं, नाली साफ कर रहे हैं, ये सब पूजा बन जाएगा।
और, और आगे बढ़ के बताऊं, शौचालय में बैठे हैं, वहां भी पूजा आपकी हो रही है, एक गंदगी शरीर की साफ हो रही है और आप गुरुजनों को याद करके, उनकी बातों को याद करके मन की भी गंदगी निकल रही है। तो दोनों तरह से आप सफाई में लगे हैं तो वो भी पूजा बन जाता है। वहाँ आप किसी प्रकार की उदंडता नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कमरा बंद करके सोचें कि हम यहाँ कोई देख नहीं रहा है, उदंडता काम, गलत काम करें, कुछ गलत सोचें, क्योंकि आपके हृदय में बैठा हुआ वो परमात्मा वो सब तुम्हारी सोच को भी नाप रहा है एक एक पाई इंच, और तुम्हारे सारे क्रियाकलाप को भी देख रहा है। इसलिए कहीं भी आप ना करने योग्य काम को ना करें, ना सोचने योग्य को ना सोचें, नहीं तो आत्मा जान लेती है और दंड देती है। इसलिए सदैव अच्छे कर्म हम करें। तो ये छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन बहुत महत्वपूर्ण हैं, जीवन को बदल देने वाली ये बातें हैं। देखो, आप फोन चलाते हैं, फोन चलाते हैं तो उसमें आपको रिचार्ज करना पड़ता है। दुनिया वालों से बात करने के लिए फ़ोन चाहिए, फिर उसमें आपको चाहिए ना, लेकिन अपने आप से बात करने के लिए मौन चाहिए। आप बहुत चंचल हो करके, बड़बड़ा करके, इधर उधर करके, जिद्दबाजी करके आप अपने से मुलाकात नहीं कर सकते हैं। जैसे कांपता हुआ पानी में आप चेहरा नहीं देख सकते हैं और तमाम तरह से गंदे शीशे में आप चेहरा नहीं देख सकते हैं, ऐसे अपने चंचल मन के द्वारा परमात्मा को एहसास नहीं कर सकते हैं। जैसे डीजे बज रहा हो तो इस घड़ी की आवाज़ को नहीं सुन सकते हैं, क्योंकि घड़ी की आवाज़ बहुत धीरे से टिक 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 कर रही है। ऐसे ही भीतर डीजे जैसे मन घुड़दौड़ कर रहा है, सभी इंद्रियां खटपट कर रही हैं, स्थिर कुछ है ही नहीं। तो मन में जो अंतरात्मा की आवाज़ है, जो शुद्ध मन की आवाज़ है, वो सुनाई कैसे पड़ेगी? उस आवाज़ को सुनने के लिए शांत, इसलिए मौन अवस्था ध्यान में यही बताया जाता है। आप घर में भी बैठे तो मौन हो जाएं, केवल मुख से मौन नहीं, हाथ पैर से भी मौन हो जाएं, शांत रखें, कान से भी मौन हो जाएं, इधर उधर टेवत न रहें, कान, कान की ये पड़ोसी क्या कह रहा है, ये कौन बक बक कर रहे हैं, देवरानी जेठानी क्या हमारी बात कर रही है, तो कान को उधर इधर उधर न लगाए रखें, मौन कान को कर दें और नाक को भी मौन कर दें, ख्याल ना करते रहें। वो पुरान उस, उस बारात में गए थे तो उस वाला सेंट बहुत आनंद आया था। तो इस तरह मन को दौड़ाते न रहें। स्वाद की बातें, वहाँ बहुत बढ़िया इमरती और रसगुल्ला बना था, सब शांत करके जब आप स्थिर होंगे तब आत्मदर्शन होंगे, महसूस होगा कि मैं हूँ। जब मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, इस बात को जानने वाले के अंदर निश्चिंतता आती है, हृदय शीतल होता है तो उसका जीवन शीतल हो जाता है। जो अपने आप को नहीं जानता है वो कैसा ज्ञान और कैसा सत्संग हो फिर। इसलिए अपने आप को जानना चाहिए। तो ये बहुत बड़ा त्याग और तप है और गुरु कृपा है। इस कृपा को आप लेना चाहेंगे? लेना चाहेंगे ना? केवल यही नहीं कि हाथ उठा करके कोई साधु महाराज पंडा पुजारी आपको कहे कि आप बिल्कुल सब चकाचक ठीक ठाक जाओ, सब बीमारी दूर हो जाएगी और मुर्दा से जिंदा हो जाओगे। ऐसा कहीं होता है क्या? Kabir साहब ने भैंसा से वेद मंत्र बुलवा दिया था। देखो कितनी शक्ति थी ना। ये बात गलत है। ये भैंसा जैसे समाज बुद्धू मूर्ख को Kabir साहब का ज्ञान जागृत कर देता है, वेद मंत्र बुलवाता है। ये जो समाज है इतना गिरा हुआ, कुछ भी बताओ समझ में नहीं आता। भोले भाई लोग हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी अपने बच्चों का सर्वनाश करने में जुटे हुए हैं, होश में ही नहीं है। ऐसे बुद्धुओं को साहेब ने डांटा फटकारा और चेताया जगाया और उनको ज्ञान दिया, जागृत किया, आत्मज्ञान दिया, सदाचारी बनाया, ब्रह्मचारी बनाया। यही तो भैंसा जैसे इंसानों को वेद मंत्र बुलवाने की बात है। तो संत यही करते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं कि मूरख हृदय न चेती, जो गुरु मिले विरंच सम। Kabir साहब भी थक गए थे। उन्होंने कहा, मूरख से क्या बोलिए सटसो काह बसाए, पाहन में क्या मारिए जो चोखा तीर नसाए। मूर्खों से क्या बोलेंगे, कुछ बस नहीं चलता है कभी-कभी, और सठ आदमी से कुछ नहीं बस चलता है। मूर्ख से बोलेंगे तो उल्टा सीधा वो कुछ बक देगा, झगड़ा कर लेगा। तो ऐसे मूर्खों से दूर रहो और सठ आदमी सठी हठी से दूर रहो। अब पाहन में क्या मारिए, पत्थर में अपना ते, ते, तेज नुकीला तीर चला करके क्या पाएंगे, तीर टूट जाएगी आपकी। मतलब बढ़िया चोखा ज्ञान सुना करके उन पत्थर जैसे इंसानों की जिसका हृदय पत्थर हो गया है, दिमाग पत्थर हो गया, कुछ धंस ही नहीं रहा है। कितनी अच्छी अच्छी बातें कही जाती हैं, संत गुरुजन हमें सुनाते हैं, अब भीतर ज्ञान नहीं धंस रहा है। एक मूरा खाया बता दिया कि ऐसा करो सब ठीक हो जाएगा, झट समझ में आ गया, बस लोक लिहिन उस बात को। और जो महापुरुष बता रहे थे अच्छी बातें और चोटीली बातें, जीवन में बदल देने वाली बातें, वो समझ में नहीं आता।
तो इस तरह से संत गुरुजन भी थक जाते हैं और अपना मुख मोड़ना पड़ता है। तो मैं कह रहा था कि जैसे दुनिया वालों से बात करने के लिए हमको फ़ोन चाहिए, आत्मा से बात करने के लिए, आत्मा से मिलने के लिए मौन मौन होना चाहिए। सभी इंद्रियों से मौन होना सीखो। गुरुजनों का ध्यान करके, आधार बना करके सब शांत रहना कभी कभी सीखो। कब तक भागते रहोगे? दौड़त दौड़त दौड़िया जहाँ तक मन की दौड़ दौड़ थका मन थिर भया वस्तु ठौर की ठौर। कहाँ तक दौड़ते रहोगे? स्थिर हो जाओ, शांत हो जाओ। तो और आगे कि जैसे आप फ़ोन करते हैं तो रिचार्ज होता है, उससे बिल कहते हैं, बिल इतना देना पड़ता है, बिजली का बिल लगता है ना, पानी का बिल लगता है, फ़ोन का भी बिल लगता है। आज सबको तो सभी को बिल भरना पड़ता है, तो चार सौ रुपया महीना, आठ सौ रुपया महीना, जो जैसे लोग हैं, तो जैसे उसमें बिल देना पड़ता है। अपने कल्याण के लिए, आत्मा से मिलन के लिए, अपने आप से बात करने के लिए हमें दिल देना पड़ता है। दिल लगाते हैं क्या? चित्त लगाते हैं क्या? नहीं। आज हमने दिल दे दिया यहाँ वहाँ जहाँ तहाँ। तो दिल को बचाना भी चाहिए, जल्दी जोड़ना नहीं चाहिए। और देखो चकही चकहा है, वो इतना दिल जोड़ लिन कि एठ मर जाते तो दूसर को मूड़ पटक के मर जाते। सारस कभी देखे होंगे, और भी पक्षी होते हैं, इतना मोही हो जाते हैं आपस में, इतना दिल दे दिए। और ऐसे दिल जोड़ने वाले लड़की लड़का कभी कभी होते हैं, वो मरते हैं। अरे भाई वहाँ दिल हटा लो, वहाँ दिल जोड़ने से तो नरक हो जाएगा। कहाँ कहाँ दिल जोड़ लिए हैं लोग। दिल अपने आप से जोड़ो, अपने आप को जानो समझो, गुरुजनों से जोड़ो, जो हमारे हितैषी हित चिंतक हैं, ऐसे गुरुजनों से जोड़ो। दिल तो माया में जोड़ दिए हैं, माया में जुड़ जाने से जीवन ही बिखर जाता है। अरे अपने सत्संग में दिल जोड़ दो, दिल लगा करके बैठोगे, शांति से स्थिर हो करके, परेशानी हो तो भी आराम से बैठो, महसूस करो, तो सत्संग में आदमी निखर जाता है, माया में बिखर जाता है। जिंदगी ही बिखर गई कितने लोगों की, लड़ाई झगड़ा करके, तू तू मैं मैं करके, गाली गुफ्तार करके, चिंता फिक्र करके, मरकट करके, और सब लथपथ जीवन हो गया। यही करते करते बचपना निकल गया, जवानी निकल गई, बुढ़ापा भी निकल निकला जा रहा है। तो कहाँ जो जोड़ेंगे? दिल को अपने आप से जोड़ो, सत्संग से जोड़ो, संत गुरुजनों से जोड़ो, अध्ययन ध्यान चिंतन से जोड़ो, और खूब मन लगा करके ये काम करो तो इसमें आपको महसूस होगा, लाभ दिखाई देगा, लाभ मिलेगा। विनम्र रहो। जीवन में विनम्रता हमें खुशियाँ देती हैं, उन्नतशीलता देती हैं। हम आगे शिखर को फिर छू सकते हैं इस विनम्रता के गलियारे से। अहंकारी बन करके हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अहंकारी बन करके चाहे जितना पढ़े लिखे हों, चाहे जितना धनवान हों, हम ऐसा कुछ भी लाभ नहीं ले सकते हैं। तो कोई महल वाला हो, कई मंजिल की महल हो, और जिसके हृदय में शांति है, दोनों में आप किसको अच्छा मानेंगे? महल वाला शांति से रहेगा कि जो हृदय में सद्गुण सदाचारी है वो शांति से रहता है? जिसके हृदय में शांति है वही महल वाला है, पैसे वाला है, वही धनी है, वही सुखी है। तो नहीं दरिद्र सम दुख कछु नाही, संत मिलन सम सुख कछु नाही। तो संत हमें यही विनम्रता सिखाते हैं। सदगुरु Kabir कहते हैं, लघुता सब ते बड़ी, लघुता से सब होए, जस दुतिया को चंद्रमा, शीस नवे सब कोय। सबसे बड़ी लघुता होती है। लघुता सबसे बड़ी है। लघुता माने विनम्रता। लघु, लघु छोटे, छोटे को कहते हैं। तो जो छोटा हो जाए, विनम्र हो जाए, देखो ये बच्चे हैं, ये बहुत छोटे हैं और न काम करें न धाम करें, बहुत सेवा लेते हैं। सबसे ज़्यादा प्यार स्नेह पाते हैं बच्चे लोग। फ्री फंड खाते हैं, बहुत खर्चा करा देते हैं, सबकी गोद में चढ़े बैठे रहते हैं। हाँ, तो सीने से लगा करके ये माताएं खिलाती हैं। कोई भी नर नारी, बहन भाई, भाभी दादी उसे खिला लेते हैं। कोनो काम करते हैं का, कोनो फौड़ा चलाते हैं ये बच्चे लोग? दो चार साल पाँच साल तक गजब की सेवा होती है। लघु हैं, छोटे हैं, उनके मन में किसी प्रकार का अहम और कहीं कोई कुटिलता नहीं है, कमी कोई कसर नहीं है, वो भगवत स्वरूप होते हैं। बहुत विनम्र बच्चे छोटे हैं, कितनी सेवा होती है, कितना अच्छा माना जाता है। तो लघु बनो, और फिर वही बच्चा आगे बढ़ते बढ़ते, उम्मीदें हैं लघु में, छोटे बच्चों में ही उम्मीदें हैं, संभावनाएं हैं बहुत। यही बच्चा आगे चल करके महान होगा, विद्वान होगा, मास्टर डॉक्टर कलेक्टर होगा, मंत्री होगा, और यही साधु महात्मा होगा, सेठ साहूकार होगा।
सारी संभावनाएँ उस बच्चे में हैं, जवान होते होते कम होता चला जाता है, सारी संभावनाएँ ही उसकी कम होती चली जाती हैं। अब बूढ़े से क्या संभावना ज़्यादा रखोगे? अब यही संभावना है कि दुआर ताके रहें और शांति से रहें तो वह सही, नहीं धक्का मार के सड़क पर कर देंगे देन। तो थोड़ी संभावना रहती है, समझदार लोग भी समझेंगे, लेकिन बच्चों में तो मूर्ख भी संभावना समझता है। कितना भी निर्दयी माँ बाप हों तो भी समझते यही बेटवा हमारी, यही बेटी हमको सुख देगी, संभावना है छोटे में। इसलिए जो आदमी विनम्र होगा तो प्रकृति की ओर से भी, समाज की ओर से भी, अपने जीवन की ओर से भी उसकी उन्नति निश्चित हो जाएगी। जो अहंकारी बन करके, अकड़बाज हो करके, ऐंठन ले करके घूमेगा, वो आगे संभावना सारी खत्म हो जाती हैं। साहेब इसीलिए उदाहरण देते हैं, लघुता सब ते बड़ी और लघुता से सब होए। लघुता से ही, विनम्रता से ही सब कुछ हो, हो सकता है। चार विद्वान, हाँ एक पंडित जी थे, तो बनारस से पढ़ के बड़े अकड़बाज, अहंकार को लाद करके आ रहे थे, मुझसे बड़ा कोई नहीं, मैं बड़ा विद्वान हूँ। तो ऐसे ही यही महीना था सावन भादों का। अब गंगा जी बहुत बढ़ी थी, उस समय कोई स्टीमर और पुल तो था नहीं, नाव चल रही थी। पंडित जी नाविक को बुलाए, आइए लाइए नाविक भाई। नाविक तो जानते हैं बेचारा देहाती, पानी में उसी तरह दिन भर भीगा हुआ नाव चलाता है, फटा पुराना पहन करके कुछ पैसा कमाता है, गरीब ही होता है, और वो नदी का मालिक होता है, उसी में दिन भर काम करता है। तो नाविक मल्लाह तो नाव में बैठा लिया, आइए बाबूजी, पढ़े लिखे थे तो जरा बाबूजी थे, पंडित जी थे। तो पंडित जी के अंदर विद्या कलकला रही थी भीतर। तो थोड़ी देर बैठे, रहाइश ना हुआ, कहें क्यों नाविक तुम पढ़े लिखे हो कुछ? कहें ना बाबूजी, हम पढ़े लिखे कुछ नहीं हैं। तो कहें ओ तुम पढ़े लिखे नहीं हो और इतना उम्र चली गई तुम्हारी, तुम्हारा जीवन तो बहुत कुछ बेकार है, बताइए आधा जीवन तुम्हारा बेकार है। अच्छा, तो अब वो आदमी मस्त नाव चला रहा है, झूमते हुए नाव खे रहा है, नाव आगे बढ़ रही है। अब पंडित जी को फिर रहा नहीं गया, कहें नाविक क्या तुम हिंदी भी नहीं जानते हो पढ़ना लिखना? कहें बाबूजी मैं स्कूल गया ही नहीं हूँ, अब तुम्हारा एक तिहाई जीवन बेकार है।
तीन हिस्सा जीवन बेकार हो गया, बताइए। आगे नाव बढ़ी, बीच में पहुँची, बहुत तेजी से तूफान आया, बड़ी बड़ी लहरें बन रही थी, नाव डगमगाने लगी। नाविक देखा कि अब नहीं मैं संभाल पाऊँगा, नाव अब खतरे में है। कहा पंडित जी एक बात बताओ, तुम तैरना जानते हो कि नहीं? गया कांपते हुए घबराते हुए कहा कि ना ना, मैं नाविक भाई मैं तो तैरना नहीं जानता हूँ। कहा है तब तो तुम्हारा पूरा जीवन बेकार। तो हम तो हुए तैर कर बाबू सरिता के उस पार, जाने बिना तैरना बाबू सारी विद्या बेकार। तुम तैरना नहीं जानते हो, तुम्हारी सारी विद्या बेकार है। और नाव उल्टी, बाबू नाविक झट से कूदा और उस पार हो गया तैर करके, और उसी में डूब डूब करके बाबूजी समाप्त हो गए। उनकी सारी अकड़बाजी अहंकार वहीं ले मरा। तो इस तरह से अहंकारियों की यही दुर्गति होती है। अहंकार पतन की जननी है और माँ है, तो ऐसी जननी के साथ क्यों हम करें जो हमारा नरक बनाए और पतन कर दे, जीवन को बिगाड़ दे। तो विनम्रता, तो लघुता से सब होए। विनम्र आदमी भी धन की ओर बढ़ जाता है, अधिकारी रेंज की ओर बढ़ जाता है, कोई बिजनेस में आगे बढ़ जाता है बड़ी विनम्रता से। इन एजेंटों को देखो, कहीं आप ट्रैक्टर, गाड़ी, फोर व्हीलर और किसी फैक्ट्री के एजेंटों के पास जाइए, कितनी कलाएँ होती हैं। विनम्र इन नेताओं के पास जाइए, ये नेता जब कन्वेसिंग करते हैं तो कैसे कैसे आदमियों के पास आकर सिर झुकाते हैं, तब आप पिघल जाते हैं और वोट दे देते हैं। झुके तब ना। अरे भाई, ये गरीब से गबीर गिरे हुए आदमियों के पास अगर जरा सा कुछ कह दें तो वो मर सकते हैं, पर वोट नहीं दे सकते हैं। जरा उनको आप बेइज्जत कर दीजिए, बने होंगे कितने बड़े संसद विधायक। तो संसद विधायक मंत्री भी आकर के उन फटीचरों को, बेचारों को हाथ जोड़ते हैं, झोपड़ी वालों को, तब वो बेचारे गरीब कहते हैं इतने बड़े आदमी हमारे पैर छू ही नहीं, तो अब इन्हीं को वोट देंगे, चाहे हमार कुछ मिले चाहे ना मिले। तो कुछ नहीं चाहते, फ्री में केवल पैर छूने के बदौलत सब कुछ दे देते हैं भोले भाले बेचारे। अपनी वोट की कीमत को उतने में ही बेच देते हैं। लघुता इतनी बड़ी होती है। तो लघुता से सब होए, फिर ये धर्म कर्म का काम लघुता के बिना कैसे हो सकता है? गुरुजनों से, बड़े बुजुर्गों से, माता पिता से क्या हम अकड़बाजी करके उनसे ले सकते हैं कुछ? अरे भाई, अकड़बाजी से तो भैंस भी दूध नहीं देती है, हैं? और दे, देगी ना तो जहर देगी। आप इंजेक्शन लगा के जब दूहते हैं वो दूध विषैला होता है। बहुत सारे तत्व, पौष्टिक जो तत्व होते हैं दूध में, वो सब नष्ट हो चुके होते हैं। भैंस घबरा करके देती है और बहुत डर जाती है, भयभीत हो जाती, पीड़ित हो जाती है और उनकी नस नाड़ियाँ सिकुड़ जाती हैं, मुलायम हो जाती, दूध उतर आता है। तो जो संवेदना, जो कुशलता उस दूध में और जो पौष्टिकता होती है उसके खुश मिजाजी में, जब आप पंखे लगा करके, कूलर लगा करके, भैंस की पीठ को सहला करके, नहला करके जब दूध निकालते हैं तो भैंस पागुर मारते हुए प्रसन्न चित्त से दूध देती है। वो उस दूध में विटामिन होती है और पौष्टिकता होती है। तो ज़बरदस्ती करने से तो भैंस भी नहीं, वो जहर देती है। <clears throat> इसलिए घर में भी क्रोधित हो करके माताएं अपने बच्चों को कभी भी दूध न पिलाएं, नहीं तो वो बीमार हो जाएंगे, बुखार आ जाएगा, फिर आप टोनहा के लगे जाएंगे। बुखार तो आपने कर दिया, क्रोधित हो करके, झगड़ करके, रगड़ करके अब बच्चों को दूध पिला दिया। अब बच्चा गर्म और विषैला दूध पी करके बीमार हो गया, एक ही घंटे के लिए चाहे बीमार हो, बीमार होगा ज़रूर। और फिर आप घबरा करके जाएंगे झड़वाने फूकवाने, तो उसमें एक घंटा लग ही जाएगा, आने जाने झाड़ने फूकने में, तब तक में वो बीमारी चली जाएगी। आपके अंदर दो अज्ञान पुष्ट हुआ, उधर आप क्रोध भी पुष्ट हो गया, अब बच्चे के अंदर बीमारी आ गई, अब बीमारी दूर करने के लिए झाड़ फूंक को पुष्ट कर लिए कि हाँ सच होता है, अरे झाड़ने से देखो ना मेरा बच्चा ठीक हो गया। अरे घंटा दो घंटा के लिए वो बीमारी आपके कारण आई और वो दूर हो गई, अब अब नाम लगा दिए उसका। ये झुठाई से कितना कल्याण है समाज का। इसलिए कभी भी झाड़ फूंक के चक्कर में ना पड़ो। ये बहुत बड़ा धोखा है, बहुत बड़ा ज्ञान है, बहुत बड़ा घाटा है। इससे रुपया पैसा एक बार नुकसान हो जाए तो आप फिर कमा लेंगे, अगर चरित्रहीनता आ जाए, ये चरित्रहीनता है। झाड़ फूंक, टोना टम्मर और पंडा पुजारियों के पास अपने को ठगाते रहना, विवेक और सद्गुणों को नष्ट करते रहना, ये बहुत बड़ा नुकसान है। लोक परलोक इससे बिगड़ जाता है। इसलिए झाड़ फूंक से दूर रहें। बार बार कहा जाता है कि अंधविश्वास मुक्त जीवन जियो, दुर्व्यसन मुक्त जीवन जियो, आत्मज्ञानी बनो।
आत्मज्ञानी बन जाओगे तो जीवन में इतना तेजी से बदलाव आएगा, आप तेजी से धनी हो जाएंगे, सुखी हो जाएंगे, प्रसन्न हो जाएंगे, निश्चिंत हो जाएंगे। आप आत्मज्ञानी होकर के बुरे कर्म नहीं कर सकते हैं। तो बुरे कर्म ही आपको दुख दे रहे हैं, पीड़ा दे रही है, जन्म मरण में रगड़ रहे हैं। यही तो राक्षस हैं, यही तो यमराज हैं। कल्पना अज्ञान ही यमराज है, और कहीं बड़े बड़े दांत वाला यमराज आकाश में नहीं रहता है, नरक कहीं बाहर नहीं रहता है। आपकी पीड़ा, आपकी चिंता, आपका दुख, आपका दुर्गुण दुराचार ही आपका नरक है। इसलिए हम निश्चिंत बने, सद्गुण सदाचारी बने, दया, क्षमा, शील, संतोष, धीर, विचार, विनम्रता। तो साहब ने कहा लघुता सब ते बड़ी, लघुता से सब होए। लघुता माने विनम्रता से सब कुछ आगे बढ़ेंगे आप, हर उन्नति हासिल करेंगे। जैसे उदाहरण देते हैं सदगुरु Kabir, जस दुतिया को चंद्रमा शीस नवे सब। दूज की चंद्रमा कैसी होती है ये माताएं ज़्यादा जानती, जब सकट उपवास होती हैं तो चौथ के दिन देखती हैं, बाकी समय दूज का देखती हैं। अब मुस्लिम भाई कई दिन कौन दिन देखा थे? दूज का लगभग चांद देखते हैं। तो सब वो क्या कहते हैं उस समय जब उपवास रहते हैं रमजान महीने में, तो उस समय बेचारे चांद के सहारे ही वो भोजन वोजन अपना और कुछ क्रियाकांड करते हैं। ईद का चांद बहुत देखते हैं। तो दूज वाले चांद का बहुत महत्व है। और कैसा होता है वो चांद? परिया को दिखता नहीं, दूज को पतला पतला हंसिया जैसे दिखता है। तो ये माताएं बहुत ध्यान से देखती हैं और रोज देखती हैं, हर महीना पाख में कहाँ है कहाँ है, हाँ हाँ आज दूज है, देखो थोड़े समय के लिए। आओ पूर्णवासी के चंद्रमा कोई देखते हैं? कुछ उसका वैल्यू ही नहीं है। उसमें कारण है, ऐसा क्या कारण है? पूर्णिमा के चंद्रमा को देखना चाहिए, वो पूरा है, बड़ा फोकस मार रहा है। दूज वाले में तो ज़्यादा प्रकाश नहीं, मुरझाया मुरझाया मुरझाया, दुबला पतला। इसलिए आदमी उसको ध्यान देते हैं। सदगुरु Kabir भी इसीलिए प्रमाण देते हैं, क्योंकि उसमें संभावना है। रोज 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 बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, प्रकाश फैलता जाता है, एक दिन पूरा हो जाता है। इसीलिए जो आदमी विनम्र होगा, भले आज दुबला पतला है, कमजोर है, विनम्र है, लोग उसे कहते हैं वो डर गया, वो हार गया, ये तो बुद्धू है। आप हार जाइए लेकिन आप ही जीत जाएंगे समय से। हारा सो हरि को भया, जीता यमपुर जाए। तो जो आज हार जाएगा अपने सद्गुण सदाचार को लेकर के, छोटा बन जाएगा, वही कल बड़ा हो जाएगा, वही जीत जाएगा। आज जो अहंकार को, क्रोध को और लोभ को, मोह को लेकर जीत जाएगा, फट से हार जाएगा, वो यमपुर जाएगा। यमराज माने दुख पीड़ा नरक में जाएगा। इसलिए द्विज के चंद्रमा का महत्व है क्योंकि वो बढ़ता जाता है, उसमें संभावना है पूरा होने के लिए। पूर्णिमा के चंद्रमा को इसलिए ध्यान नहीं दिया जाता कि वो मूर्ख रोज काला होता जाता है, रोज कटता जाता है, कम होता जाता है। तो जो घमंडी होते हैं, अहंकारी लोग होते हैं, वो गिरते जाते हैं, गिरते जाते, इसलिए उसका कोई महत्व नहीं है अकड़बाजी का। इसलिए सदैव हम अहंकार, काम, क्रोध, लोभ, इन दुर्गुणों से दूर हटें। सद्गुण हमारी संपत्ति है, मानवता की संपत्ति है, उन्नति की संपत्ति है और जीव की पूंजी है, कल्याण की पूंजी है। तो इसलिए हम सब विनम्र बने, संत गुरुजनों और सत्संग में आकर के गुरुजनों की सीख को लेकर के अपने जीवन को सरल, सहज, निर्मल बनाएं। और निर्मलता ही अमरता है और स्वर्ग है, वैकुंठ है। जीते जी इसका अनुभव प्राप्त करो सब लोग, और कुछ तो अनुभव प्राप्त करें, महसूस करें, रोज बैठ कर के अभ्यास करें, निरीक्षण करें कि मेरा जीवन कैसा है, मेरे मन में कौन-कौन से दोष दुर्गुण हैं, मैं कितना आगे बढ़ पाया, मेरे द्वारा किसी को दुख तो नहीं हो रहा है। हाँ, कभी-कभी मेरे द्वारा अगर दुख लगे किसी को तो जांच करो, हम अपने आप ठीक कार्य में चल रहे हैं, ठीक चाल चलन में हैं, दूसरे के लिए सद्भावना है, भलाई सोच रहे हैं, फिर भी आदमी अपने को दुखी मान रहा है कि इसके कारण से मैं दुखी हूँ, तो फिर वहाँ विवेक से मानिए, विनम्र रहिए कि भाई संतुष्ट रहिए, दोष न दीजिए कि मेरे कारण से दुखी हैं। वो अपने अज्ञान के कारण से दुखी है, क्योंकि अपने अज्ञान के कारण से वो समझ नहीं पा रहा है। जैसे संत गुरुजन कहते हैं कि भाई तुम्हारे अंदर ये बुराई है, ये ये कमी है, इसको छोड़ो, तब करने वाला, जैसे कोई शराबी है, संत और सभी जानते हैं कि शराब बहुत बुरी चीज़ होती है, जीवन को नरक बना देने, पागल बना देने वाली चीज़ होती है, वो कोई कल्याणकारी चीज़ नहीं है, फिर भी लोग पीते हैं। तो संत डांटते हैं कि नहीं, ये गंदी चीज़ें हैं। तो पीने वाला अगर ज़्यादा अज्ञानी है तो जलता है, ईर्ष्या करता है, साधु के खिलाफ जाने की बात करता है, नाराज होता है कि ये साधु लोग सब बिगाड़ रहे हैं, इतना आनंद की चीज़, बढ़िया पेय पदार्थ है, और फिर भी ये मना कर रहे हैं। ऐसे दुर्गुणी दुराचारी लोग अपने अज्ञान से दुखी हैं, हम सबके कारण दुखी नहीं हैं। जैसे चोर को टार्च दिखाओ तो पत्थर मारता है, उसे अंधेला पसंद है, प्रकाश पसंद नहीं है। इतना लोग पसंद गिर गए हैं कि उनको ज्ञान सुनाओ, कुछ चेतना की बात सुनाओ, कुछ समझाओ तो वो लोग बुरा मानते हैं। हाँ, या तो बहुत अज्ञानी हो या तो छली धूर्त हो, उनके स्वार्थ में धक्का लग रहा है कि ये बाबा चेताए दे रहे हैं, सब लोग चेत जाएंगे तो हमारा धंधवा चौपट हो जाई। तो ऐसे छली धूर्त लोग ईर्षा करते हैं और ऐसे महान पुरुषों के मार्ग में, मानवता के मार्ग में रोड़ा अटकाते हैं कि नहीं नहीं, मेरे काम में दखल मत दीजिए। ऐसा हुआ है, संतों को मार डाला गया है, जहर दिया गया है, बहुत सारे रोड़े अटकाए गए हैं, सताया जा गया है। संत क्या किसी का बुरा सोचते हैं? समाज का भला सोचते हैं, लेकिन कुछ धूर्त छली कपटी लोग, उनके धंधे में धक्का लगता है तो लोग सोचते हैं कि अरे इस बाबा का रोका जाए नहीं तो हमारा धंधा चौपट हो जाएगा। सुकरात मारे गए जहर दे करके, ईशा मारे गए, और भी तमाम संत लोग सताए गए। तो क्या संत किसी का अनभला चेतते हैं? नहीं, कहीं भी सपने में भी दुख नहीं देना चाहते हैं। वे कहते हैं सर्वे भवन्ति सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। वसुधैव कुटुंबकम, ये परिवार, ये वसुधा ही, धरती के लोग ही हमारा परिवार हैं, सब हमारे भाई बंधु हैं। सदगुरु Kabir तो कहते हैं घाव काहे पर घालो जित देखो तित प्राण। क्या कहते हैं? घाव काहे पर घालो जित देखो तित प्रा-, प्राण हमारो। किसको दुख पहुंचाया जाए? सब प्राणों से प्यारे हैं मेरे सब जीव प्राणी मनुष्य। तो संत तो ऐसा, तो किसी को दुख क्यों देंगे? तो कुछ लोग ऐसे होते हैं दुख मान लेते हैं, तो फिर भी उनका दोष है, हमारा कोई दोष नहीं है। तो अपने की जांच परख भी करना है। रोज बैठ करके ध्यान करो, संत गुरुजनों की याद करो, अपने को उसी के सहारे, गुरुजनों के ज्ञान के सहारे, अच्छे अच्छे ख्याल के सहारे मन को थोड़ा मजबूत बनाओ, सरल बनाओ, प्रसन्न बनाओ, आनंदित बनाओ, तो उसी में आत्मचिंतन भी होने लगेगा, उन्नति भी होने लगेगी। तो आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए मैं अपनी बात को विराम देता हूँ। और आगे के लिए भी आप सब इसी तरह सत्संग लाभ लेते रहें, संत गुरुजनों के सत्संग में नीर क्षीर विवेकी बने और अपने आप को जाने समझे, अपने बच्चों को भी संस्कारी बनाएं और एक अच्छे समाज के निर्माणकर्ता बने। बोलिए सदगुरु देव की जय, संत समाज की, सदगुरु Kabir साहेब की साहेब। <clears throat>